हेलो एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है Exam Academy के इस इंफॉर्मेशनल प्लेटफॉर्म पर, जहां हम आप सभी तक भारत के किसी भी यूनिवर्सिटी की तरफ से teaching and non teaching position पर जो रिक्रूटमेंट निकल कर आते हैं उनका इन्फॉर्मेशन वीडियो के माध्यम से आप लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करते रहते हैं। मौलाना आज़ाद राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान जो कि भोपाल में स्टैब्लिश्ड है, शिक्षा मंत्रालय भारत सरकार के अधीन एक राष्ट्रीय महत्व की संस्थान है। यहाँ पर एक नोटिफिकेशन पब्लिश किया गया है 20 नवंबर 2024 के डेट में, और, और यहाँ पर इन्होंने फैकल्टी पोजीशन में रिक्रूटमेंट मांगे हुए हैं। assistant professor का पोस्ट है जिसके ऊपर हम वीडियो में बात करेंगे। तो जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरीके का सभी अपडेट आपको समय पर मिलता रहे। यहाँ Maulana Azad national institute of technology Bhopal is an institute of national importance under the ministry of education government of India का ये इंस्टीट्यूशन है जहां से रिक्रूटमेंट मांगा गया है। डिटेल पोस्ट जो है वो नीचे आपका इस नोटिफिकेशन में मेंशन किया गया है। यहाँ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और जो वैकेंसी से संबंधित इंस्ट्रक्शन है सारी चीज़ें इसी नोटिफिकेशन में ही मेंशन किए गए हैं। यहाँ पर जो पहला पोस्ट है assistant professor का पोस्ट है और ग्रेड टू का यहाँ पर पोजीशन है। कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस ये पोस्ट यहाँ पर रखे गए हैं। टोटल आप सीट की बात करें तो 28 सीटों पर आप आवेदन कर सकते हैं असिस्टेंट प्रोफेसर ग्रेड टू के लिए, जिसमें जनरल कैटेगरीज के लिए 17 सीटें हैं, ओबीसी कैटेगरीज में तीन सीटें हैं, एससी कैटेगरीज के लिए दो सीटें हैं, एसटी में चार और ईडब्ल्यूएस में दो सीटों पर आवेदन मांगे गए हैं। ये सारी सीटें डिवाइड की गई है कैटेगरीज वाइज और यहाँ जो क्वालिफिकेशन है इस पोस्ट पर वो एकेडमिक पे लेवल टेन की है, यानी एंट्री सैलरी आपकी सत्तर हज़ार नौ सौ रुपये से स्टार्ट की जाएगी और यहाँ पर एजीपी आपको छः हज़ार रुपये के करीब में प्रोवाइड कराए जाएंगे। इसके बाद जो पोस्ट है वो असिस्टेंट प्रोफेसर ग्रेड वन का पोस्ट है और ये जो पोजीशन है वो परमानेंट पोस्ट पर आवेदन मांगे गए हैं, लेकिन यहाँ पर जो सीटें हैं वो सिर्फ और सिर्फ पाँच सीटों पर आवेदन निकल कर आया हुआ है। एकेडमिक पे लेवल ट्वेल्व की सैलरी है, एक लाख एक हज़ार पाँच सौ रुपये की एंट्री सैलरी आपको यहाँ पर दी जाएगी और आठ हज़ार रुपये प्लस यहाँ ग्रेड पे यहाँ पर आप लोगों को दिए जाएंगे। तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं वो लोग आवेदन कर सकते हैं इनके लास्ट डेट से पहले। तो यहाँ पर हम इंपॉर्टेंट डेट भी देख लेते हैं। 20 नवंबर 2024 को यहाँ पर आवेदन इनका ओपन किया गया है। आप इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर एप्लीकेशन फॉर्म का जो पोर्टल है वो फिलअप कर सकते हैं, क्योंकि 20 नवंबर से आपका एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप हो रहा है। 19 दिसंबर 2024 का लास्ट डेट रखा गया है और इसी डेट से पहले आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई कर लेना है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर हर डिपार्टमेंट के लिए अलग क्वालिफिकेशन है, लेकिन जो बेसिक क्वालिफिकेशन है उसमें आपके पास सिर्फ और सिर्फ मास्टर डिग्री का क्वालिफिकेशन अगर है तो भी आप एलिजिबल माने जाएंगे। Department of computer science and engineering में बीटेक, बीई, एमटेक और एमई, एमएस के साथ साथ इंटीग्रेटेड यूजी पीजी आपसे मांगे गए हैं और पीएचडी आपसे रिलेटेड सब्जेक्ट में अगर आपके पास है आप आवेदन कर सकते हैं। Department of electronic electrical engineering के लिए भी क्वालिफिकेशन सेम है। Department of electrical and communication engineering में आवेदन यहाँ पर रखे गए हैं। Department of Material and metallurgical engineering में आवेदन मांगे गए हैं, जिसमें बीटेक, बीई और एमटेक, एमई, एमएस के साथ साथ यूजी, पीजी और पीएचडी रिलेटेड सब्जेक्ट में आपके पास हो, आप आवेदन कर सकते हैं। Department of mathematics, bio informatics और कंप्यूटर एप्लीकेशन में आवेदन मांगे गए हैं, जिसमें आपका मैथमेटिक्स ग्रेजुएशन लेवल पर हो, एमएससी, एमएस और एमए आप लोगों ने मैथमेटिक्स में किया हुआ हो, आपने एमएससी डाटा साइंस में एमएस एमटेक किया हुआ है मैथमेटिक्स में या डाटा साइंस में, या डुअल डिग्री आप लोगों के पास है, तो आप एलिजिबल रहेंगे आवेदन करने के लिए। तो कंप्यूटर एप्लीकेशन का भी यहाँ पर पोस्ट और centre of artificial intelligence department से भी यहाँ पर आवेदन मांगे गए हैं असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए। तो तकरीबन यहाँ पर बत्तीस सीटों के करीब में सीटें निकल कर आई हुई हैं। जो भी लोग इंटरेस्टेड हैं, जो लोग आवेदन करना चाहते हैं, वो इनके इस वेबसाइट पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। और आवेदन जो है वो सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन मोड के माध्यम से ही यहाँ पर मांगे गए हैं। किसी अदर्स वे से अगर आप फॉर्म अप्लाई करेंगे तो आपका एप्लीकेशन फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। ऑफिशियल पोर्टल यहाँ पर मेंशन है, इस पोर्टल पर जाकर आपको आवेदन कर लेने हैं। यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन भी हैं आवेदन से रिलेटेड, तो आप इसे भी अच्छे से रीड कर लें। और एप्लीकेशन फ़ीस की अगर हम बात करें तो पंद्रह सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस आपको देने होंगे अगर आप जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। और अदर्स जो भी कैटेगरीज हैं उनके लिए यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस में रिलैक्सेशन रखा गया है। एक भी रुपये एप्लीकेशन फ़ीस उनको नहीं देना है अगर वो S C, S T, P W D categories या वुमेन कैटेगरीज से बिलोंग करते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। इस तरीके के और भी इंफॉर्मेशन हम वीडियो के माध्यम से आप लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करते रहेंगे। मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए thank you so much.